तो दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है, अगर आपका एक प्लास्टिक का कूलर है और वो करंट मारता है, ठीक है, तो दोस्तों उसको कैसे रिपेयर करते हैं, किस प्रकार से ठीक करते हैं। और आज मैं आप लोगों को इस इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ, एक ऐसी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, अगर आपने इन तीन स्टेपों को, मैं तीन स्टेप बताने वाला हूँ, अगर आपने इन तीन स्टेपों को एंड तक देख लिया तो मैं मानता हूँ आपका अगर प्लास्टिक का कूलर है तो दोस्तों वो कभी भी करंट नहीं मारने वाला है। और मैं एकदम डेमो आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, ये कि यानी कि लाइव करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं कि बोतल में मैंने पानी भी ले रखा है उसके लिए, ठीक है। अब लाइव करके क्या दिखाने वाला हूँ, देखिए मैंने बोला कि तीन स्टेप होते हैं अगर कोई भी cooler current मारता है, ठीक है। नंबर वन देखिए जो स्टेप होता है, अगर आप इसको धो रहे हैं, ठीक है, यानी कि आपका जो कूलर है अगर आप इसको धोते हैं, यहाँ पर जब धोते हैं तो दोस्तों क्या करते हैं, आप डायरेक्टली ऊपर से इस प्रकार से पानी डालते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर पानी डाल देता हूँ, इस प्रकार से आप इस पर पानी डालते हैं और हम सभी लोग इस पर पानी डालते हैं, आप नहीं बल्कि सभी लोग यही गलती करते हैं कि इस प्रकार से पानी डालते हैं, ठीक है। जैसे ही मैंने यहाँ पर पानी डाला, जब दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से ऊपर पानी डालेंगे, ऊपर कपड़ा मारेंगे तो हमारा जो तो दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर पानी डालते हैं तो होता क्या है, जो हमारे ये सॉकेट देख रहे हैं, ठीक है, नंबर वन हमारा जो पॉइंट है ये यही है। हमारे जो ये सॉकेट देख रहे हैं इसके अंदर कोई पन्नी या फिर कोई सेफ्टी लगी हुई नहीं होती है। अब मैं आप लोगों को डेमो दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए इस प्रकार से जैसे मैं यहाँ से निकालूंगा तो ये हमारे जो पॉइंट है वो सारे के सारे भीग चुके हैं, यानी कि पानी आ चुका है दोस्तों। अगर जब यहाँ पर पानी आएगा दोस्तों, यहाँ पर पानी आएगा तब आप यहाँ करंट देते हैं, यानी कि सप्लाई चालू करेंगे तो हमारी जो बॉडी है उसमें क्या होगा, करंट लगना चालू हो जाएगा, यानी कि अर्थ आना चालू हो जाएगा। अगर आप इसको छुएंगे तो दोस्तों हमारा जो कूलर है वो करंट मारेगा, ठीक। आप लोगों को ऐसी गलती नहीं करनी है। अगर आप लोगों को सफाई करनी है तो आप लोगों को ध्यान देना है कि इस कंडीशन में हमारे जो फ्रिज के स्विच होते हैं उनमें किसी भी प्रकार से पानी नहीं भर पाए, ठीक है। अगर आपने पानी भर दिया तो दोस्तों आपका जो करंट है वो लगना ही लगना है, ठीक। दूसरा जो दोस्तों पॉइंट है, आप हम क्या करते हैं, इसको निकाल लेते हैं एक बार, यहाँ पर मैं इसको निकाल के रख देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये वायर हमारे हैं, यहाँ काफ़ी सारे वायर हैं, इनमें कभी भी करंट नहीं होना चाहिए, यानी कि जो कट वगैरह होते हैं वो नहीं होने चाहिए। मेन लीड में यहाँ पर कहीं भी आप दिखा देता हूँ, ये जो मेन लीड है इसमें कहीं भी कट वगैरह नहीं हो, होने पाई है। अगर कट आपके हैं, ठीक, तो उन पर अच्छी तरीके से आप लोग टैपिंग कर दें, कोई दिक्कत परेशानी आप लोगों के फ्रिज यानी कूलर में नहीं होगी। ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर, इस लोहे की पतरी से क्या है, हमारा जो तार है वो कनेक्ट हुआ हुआ है कि, ठीक है, हमारी जो लोहे की पतरी है ये तार कनेक्ट हुआ हुआ है नीचे तक, यानी मोटर तक, ठीक। अब आप लोगों को करना क्या है, कभी-कभी देखिए ऐसा होता है जब हमारी ये मोटर चलती है तो हमारी मोटर चलती है तो इस प्रकार से कुछ झिनझिन आती है, ठीक है, यानी कि हिलती है खूब, और हिलने के कारण हमारा तार जो आपस में लोहे की पतरी और हमारा तार दोनों घर्षण आकर्षक बल करते हैं, यानी कि दोनों घिसते हैं। घिसने की वजह से दोस्तों हमारा जो वायर है वो एक, एक साइड से पिलकने की वजह से हमारा वायर करंट मारने लगता है, ठीक। इस कंडीशन में भी दोस्तों हमारे कूलर पे पूरी बॉडी पे करंट आएगा।
नंबर दो दोस्तों, हमारा एक टिल्लू पंप इसमें है नहीं, मैं आप लोगों को फिर भी बता देता हूँ। अगर आप लोगों का टिल्लू पंप वाला कूलर है और इसमें क्या होता है, कभी-कभी यहाँ से पानी अंदर की साइड को आना चाहिए, वो कभी-कभी बाहर की साइड को आप लोगों का पानी अगर उछल रहा है तो उस कंडीशन में हमारे मोटर पे पानी आने की वजह से हमारा जो कूलर है वो earthing मारना चालू हो जाता है। ठीक, ये दोस्तों मैंने आप लोगों को तीन पॉइंट ऐसे बताए हैं, ऐसे बताए हैं। अगर आपने इन तीन पॉइंटों को अच्छी तरीके से ध्यान से अपने कूलर को चलाया तो मैं मानता हूँ करंट तो दूर की बात है, आपका फ्री यानी कि कंपनी ये जो है आपका कूलर कभी भी ख़राब नहीं होगा, ठीक है, और ना ही करंट मारेगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।